तो दोस्तों Technicalmasti चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं realme pad। जी हां, आज करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग, नजर डालेंगे basic features, look, design, camera पर और देखेंगे ये पैड आपके लिए कैसा रहता है। फर्स्ट ऑफ ऑल इसका प्राइस जान लेते हैं। तो दोस्तों ये अलग अलग वेरिएंट में मिलता है। एक वाईफाई वाला होता है जिस पर आप सिम कार्ड नहीं लगा सकते, वो आपको तेरह चौदह हजार रुपए के आसपास मिल जाता है, लेकिन इस पर आप सिम कार्ड लगा सकते हैं। और इससे कुछ महीने पहले हमने इसका जो फोर जीबी वेरिएंट है उसका अनबॉक्स किया था, तो आज हम लेके आए हैं three GB thirty two GB variant जो आपको ऑफलाइन स्टोर पर सत्रह हजार रुपए में मिलता है। इसमें आपको three GB RAM, thirty two GB का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है। बॉक्स पैकिंग को देखें तो इसमें आपको realme pad का पूरा डिजाइन यहीं से देखने को मिल जाता है। नीचे डॉल्बी एटमॉस साउंड का आपको इसमें एक्सपीरियंस मिलने वाला है। साउंड काफी अच्छा है, हाई रेजोल्यूशन ऑडियो मिल जाता है। ऊपर स्पीकर, नीचे स्पीकर इस पर लगे हुए हैं। बैक साइड में हेडलाइन फीचर्स दिए गए हैं जिन्हें आप पॉज करके पढ़ सकते हैं या फिर आगे हम बताते रहेंगे। नीचे हम प्राइस देखें तो बॉक्स पर प्राइस लिखी हुई है twenty four thousand nine hundred ninety nine rupees, लेकिन ये इस प्राइस रेंज में नहीं मिलेगा, सत्रह हजार रुपए के आसपास आपको मिल जाएगा। हो सकता है ऑनलाइन आपको थोड़ा सस्ता मिल जाए। इसके अलावा हम देखते हैं क्या क्या मिलता है इसमें खास, तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूं। बॉक्स ओपन करते ही सबसे ऊपर रखा हुआ है realme pad। हाथ में लेते ही काफी स्लिम ये आपको फील होगा। इसे हम फिलहाल साइड में रख लेते हैं और अंदर देखते हैं तो बॉक्स एसेसरीज में आपको एक बड़े साइज का हैवी चार्जर अडेप्टर दिया गया है। ये 18 वोल्ट का फास्ट चार्जर है, 5 volt 2 ampere, 9 volt 2 ampere की आउटपुट रेटिंग आपको इस चार्जर से मिलती है। नॉर्मली इस रेंज के जो टैबलेट होते हैं या फिर पैड होते हैं उनमें आपको फास्ट चार्जर नहीं दिया जाता, 5 वाट या 10 वाट का चार्जर ही पकड़ा देते हैं, लेकिन realme यहाँ पर आपको 18 वोल्ट का एक फास्ट चार्जर दे रहा है। इसके अलावा आपको एक व्हाइट कलर की टाइप सी यूएसबी केबल इसमें मिल जाती है। केबल की लेंथ और क्वालिटी आपको काफी अच्छी दी गई है। और अंदर देखें तो यहाँ पर आपको quick start guide, user manual दिए गए हैं। बॉक्स के अंदर आप, आपको कुछ नहीं मिलेगा, एक सिम इजेक्टर पिन को छोड़ के। हम आते हैं सीधे हमारे realme pad पर, तो इसे हम यहाँ से आज़ाद कर लेते हैं। तो जो इन हैंड फील है वो यहाँ पर साइज जो है इसका काफी बड़ा है और ये काफी स्लिम है। ये देखिए यहाँ पर काफी इसकी जो थिकनेस है वो काफी ज्यादा आपको मिल जाती है। कॉर्नर यहाँ पर एल्युमिनियम के हैं, बैक साइड की जो बॉडी है वो भी एल्युमिनियम की है और यहाँ पर एक रियर में एक सिंगल कैमरा लगा है 8 मेगापिक्सल का। एलईडी फ्लैश लाइट आपको इस पर नहीं दिया गया है और फ्रंट में आपको इस साइड मिलता है जो फ्रंट सेल्फी कैमरा है वो भी 8 मेगापिक्सल का है। इसके अलावा आपको यहाँ पर सिम ट्रे दी गई है और इसे हम ओपन करके आपको दिखा देते हैं। तो इस पर आपको हाइब्रिड स्लॉट मिलता है। सिम कार्ड हमने ऑलरेडी इस पर लगा के रखे हुए हैं, तो इस पर आप या तो दो सिम कार्ड एक साथ लगा सकते हैं या फिर आप मेमोरी कार्ड और एक सिम कार्ड यहाँ पर लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हमने मेमोरी कार्ड नहीं लगाया, सीधे दो सिम ही लगा दिए हैं। बाकी मेमोरी कार्ड तो आप इसमें वन टेराबाइट तक का लगा सकते हैं। इसके अलावा जो बॉटम है वहाँ पर भी आपको स्पीकर्स दिए गए हैं और ऊपर की साइड भी आपको स्पीकर मिल जाते हैं। चार्जिंग जैक दिया गया है बॉटम में और 3.5 mm का ऑडियो जैक बिल्कुल कॉर्नर पर दिया गया है। ये एक gaming pad है तो उसी हिसाब से इसका डिजाइन बनाया गया है। डिजाइन मुझे काफी अच्छा लगा। इसको हमने ऑलरेडी बूट करके रखा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पावर ऑन की जस्ट ऊपर है यहाँ पर। तो इसे हम जैसे ही प्रेस करते हैं तो ये हमारा तो ये जो हमारा realme pad है ये ऑलरेडी हमने बूट करके रखा हुआ है। तो इसकी आपको काफी कलरफुल ब्राइट Display मिल जाती है। यहाँ पर आप आइकन देख सकते हैं, बिल्कुल स्मार्टफोन के जैसे ही आपको आइकन मिलते हैं। यूजर इंटरफेस देखें तो स्क्रॉल अप करते ही आपको यहाँ पर सारे के सारे एप्लीकेशन नजर आएंगे। टच काफी स्मूथ और फास्ट आपको इसका मिल जाता है। चलिए बात करते हैं इसके Display की। तो इसमें आपको मिलेगी 10.4 इंच की H D plus I P S L C D, जिसका स्क्रीन रेजुलेशन है ten one thousand two hundred into two thousand pixel का। पिक्सल डेंसिटी आपको 224 ppi की मिलती है। जो इसकी हाइट है वो है 246.1 मिलीमीटर, विड्थ है इसकी 155.9 मिलीमीटर और थिकनेस 6.9 mm की। जी हाँ, एक नॉर्मली स्मार्टफोन से भी ज़्यादा थिकनेस आपको इसकी मिल जाती है। इसके अलावा वेट काफ़ी ज़्यादा है, 440 ग्राम इसका वेट है और इस पर आपको एल्युमिनियम बॉडी मिलती है। चलिए इसकी जो सेटिंग है उसे हम ओपन करके आपको दिखा देते हैं। तो सेटिंग को जैसे ही आप ओपन करोगे तो बिल्कुल मोबाइल फोन के जैसा ही अंदर का जो इंटरफेस है वो आपको नजर आएगा, जिसमें सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन दिया गया है। इसे हम ओपन करें तो अंदर आपको हल्की फुल्की जानकारी दी गई है। Realme UI version आपको इसमें 1.0, Android वर्जन 11। तो रैम आप देख सकते हैं 2.9 जीबी यहाँ पर शो कर रहा है, हालांकि 3 जीबी रैम मिलती है, 32 जीबी का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है। और इसके अलावा बात करें इसके Processor की तो इसमें आपको 2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर Processor और MediaTek Helio G80 का एक Gaming चिपसेट आपको इसमें दिया गया है। इसके बाद हम बैटरी की बात कर लेते हैं तो इसमें आपको 7100 mAh की एक दमदार बैटरी मिल जाती है। दोस्तों अगर आप मूवी देखने के शौकीन हो तो इसकी जो वीडियो क्लैरिटी है वो आपको दिखा देते हैं। 4K video यहाँ पर हमने प्ले किया हुआ है, तो यहाँ पर इसे फुल स्क्रीन कर देते हैं। तो ये देखिए फुल स्क्रीन हो गई है। तो कुछ इस तरह से इसका वीडियो प्ले होता है। तो सबसे पहले हम क्वालिटी चेक कर लेते हैं। इसकी क्वालिटी को हम फुल कर देते हैं, 720p में हो रखा है, तो इसे हम सीधे 1440p पे ले जाते हैं। तो इसके बाद देखते हैं क्लैरिटी कैसी आती है। ये देखिए काफ़ी कमाल की Display क्लैरिटी आपको इसकी मिल जाती है। मूवी देखने में काफ़ी मजा आएगा। साउंड क्वालिटी भी इसमें आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है।
डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में।
चलिए कैमरा भी इसका ओपन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम कुछ ऑब्जेक्ट रख लेते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले तो काफ़ी बड़ी Display आपको नजर आ रही होगी। कैमरा क्लैरिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। एट मेगापिक्सल का कैमरा है जिससे आप जूम कर सकते हैं सिक्स एक्स तक। ये हमने छः गुना जूम कर दिया है। जूम क्वालिटी कुछ ऐसी आपको इसकी मिलेगी, तो काफ़ी अच्छी जूम क्वालिटी मिल जाती है। कलर्स आप देख सकते हैं, थोड़ा सा इमेज फट जरूर रही है फुल जूम क्वालिटी में। इसके अलावा फ्रंट सेल्फी कैमरा देखें तो ये रहा इसका एट मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा। काफ़ी कमाल का कलरफुल सेल्फी कैमरा आपको मिल जाता है। Display काफ़ी ब्राइट है तो क्लियर आपको इमेज नजर आएगी। फ्रंट कैमरा से जूम करें तो इसका जो फ्रंट कैमरा है वो जूम वर्क नहीं करता। ये देखिए, आप फ्रंट कैमरा से जूम नहीं कर सकते। वीडियो आप इससे शूट कर सकते हो, फ्रंट से भी रियर से भी। इसके अलावा आपको इसमें फोटो दिखा देते हैं। ये हमने यहाँ पर फोटो ली है, जूम करके दिखाते हैं तो इतना ही जूम हो रहा है। तो अच्छी इमेज क्वालिटी आपको मिल जाएगी इसके कैमरा से। और दोस्तों कुछ ध्यान में रखने वाली बातें हैं, जैसे आप इसे परचेज करते हो तो सबसे पहली बात तो यह है कि इस पर आपको कोई भी पहले से स्क्रैच गार्ड लगा हुआ नहीं मिलता है। जी हाँ, जब भी आप एक नया पैड परचेज करते हो देख लीजिए यहाँ पर स्क्रैच गार्ड है या नहीं है। नहीं है तो तुरंत एक परचेज कर लीजिए और इस पर एक टेम्पर्ड ग्लास आप लगा लीजिए, सेफ्टी के लिए काफी अच्छा होता है। दूसरी बात, आप इस पर हमेशा एक कवर लगा के जरूर रखें। कंपनी आपको कवर नहीं दे रही है, आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा, जैसे कि मैंने भी परचेज किया हुआ है फ्लिपकार्ट से मैंने कवर परचेज किया है और जो क्वालिटी मुझे कवर की लगी वो ए वन है। पाँच सौ निन्यानवे रुपए में इस कवर को मैंने परचेज किया, तो उस हिसाब की आपको इसमें क्वालिटी मिल जाती है। कवर काफी अच्छा लगा मुझे, ये देख सकते हैं। हालांकि ऑनलाइन में जबकि अच्छे कवर नहीं मिलते हैं, लेकिन छह सौ रुपए की प्राइस को ये कवर डिजर्व करता है। चलिए इस पर लगा के आपको दिखा देते हैं। इस पैड पर हमने कवर लगा दिया है, कवर काफी अच्छे से बैठ गया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब हमारा जो realme pad है वो काफी अच्छे से सेफ रहेगा। तो यहाँ पर हम देखें तो कुछ इस तरह से ओपन होगा और आप चाहो तो कुछ इस तरह से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपको मूवीज देखनी हो या फिर कोई काम करना हो तो यहाँ पर कुछ इस तरह से ये एडजस्ट हो जाता है। तो कवर क्वालिटी मुझे काफी अच्छी लगी। तो फ्रेंड्स, ये था सत्रह हजार रुपए की कीमत में मिलने वाला realme pad। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइए। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके जरूर काम आएगी, जिससे आपको इसे परचेस करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स, ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।